थीटा, अंडरस्टैंड? ठीक है, अब ये एक पॉइंट और एक ही स्क्वायर ब्रैकेट। हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे आप सब लोग? लास्ट क्लास आपने देख ली होगी। लास्ट क्लास में हमने बात करी थी आ, कुछ प्रैक्टिकल मेथड्स की जिनकी हेल्प से हम लोग कुछ शॉर्ट डिस्टेंसेस या लॉन्ग डिस्टेंसेस को मेजर करते हैं। यस और नो? लास्ट क्लास लास्ट क्लास आप देख लीजिए, उसमें हमने बात करी थी तीन इंस्ट्रूमेंट के बारे में, और तीन इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से? वर्नियर कैलिपर की बात करी थी हमने, मीटर स्केल की बात करी थी और स्क्रू गॉज की बात करी थी। यस और नो? ठीक है, और वो तीनों के तीनों जो आ, हमने इंस्ट्रूमेंट यूज किए थे वो डायरेक्ट मेथड से लेंथ को मेजर करने के लिए। और लास्ट क्लास में ही मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ इनडायरेक्ट मेथड्स के बारे में बात करेंगे जिनकी हेल्प से भी हम डिस्टेंसेस मेजर करते हैं। तो आज की क्लास का हमारा एम रहेगा कुछ इनडायरेक्ट मेथड्स के बारे में सीखना कि कैसे कैसे उनका यूज करके हम लोग डिस्टेंसेस के बारे में, डिस्टेंसेस की मेजरमेंट करते हैं। ओके, और उसके बाद अगला पार्ट होगा आज की क्लास का हमारा वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इस चैप्टर का, दैट इज डायमेंशनल एनालिसिस। उसको हम स्टार्ट कर देंगे और ऑलमोस्ट उसका 30 से 40% हम फिनिश करने का ट्राई करेंगे। लास्ट चीज रह जाएगी जिसमें हम लोग एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशनल एनालिसिस, जो कि हमारी नेक्स्ट क्लास का एम होगा। उसके बाद एक क्लास और होगी हमारी जिसमें हम लोग एरर एनालिसिस खत्म कर देंगे। तो हमारी दो क्लासेस और होंगी जिसमें ये पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। आप अपनी नोटबुक खोल लीजिए, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इनडायरेक्ट मेथड्स की। कुछ इनडायरेक्ट मेथड पढ़ेंगे जो कि किस लिए यूज आते हैं, मेजरिंग लार्ज डिस्टेंसेस। अब लार्ज डिस्टेंसेस कौन से? जैसे यहां से मून तक का डिस्टेंस या मून का डायामीटर या किसी दूर पड़े हुए स्टार का डिस्टेंस है ना, ये सारे के सारे जो डिस्टेंसेस ये हमारे लिए लार्ज डिस्टेंसेस की कैटेगरी में आते हैं। या मान लो बहुत बड़ा टावर है उसकी हाइट मेजर करनी है, या एक बहुत बड़ी माउंटेन है उसकी हम हाइट मेजर करना चाहते हैं। यस और नो? तो इन सब के लिए जो मेथड यूज होते हैं आज हम उसकी बात करने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मेथड जो है हमारे पास ट्रायंगुलर मेथड। ट्रायंगुलर मेथड नाम से ही क्लियर है कि इसमें ट्रायंगल की कुछ प्रॉपर्टीज यूज होंगी, कुछ थीटा यूज होगा, कुछ ट्रिग्नोमेट्री यूज होगी, है ना। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास ट्रायंगुलर मेथड। अच्छा, ट्रायंगुलर मेथड भी दो कैटेगरी में बांटा हमने, एक तो एसेसिबल ऑब्जेक्ट के लिए और एक इनएसेसिबल ऑब्जेक्ट के लिए। ठीक है, एसेसिबल ऑब्जेक्ट जिनकी हाइट थोड़ी मॉडरेट होती है, जिसको किसी एक पोजीशन पे खड़े होकर देख सकते हैं और उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। बट कुछ इनएसेसिबल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, उनके लिए फिर हमें दो ऑब्जर्वेशन पॉइंट कंसीडर करने पड़ते हैं, तो उनको इनएसेसिबल ऑब्जेक्ट बोल दिया जाता है। जैसे बहुत बड़ी माउंटेन की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, इसमें हमारे पास दो आएंगे, ट्रायंगुलर मेथड।
Triangular method for accessible object, for accessible object, ठीक है। और दूसरा आएगा मेरे पास triangular method, triangular method for inaccessible object, inaccessible object, ठीक है। ये दूसरा वाला मेथड होगा। पहले वाले मेथड में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, मान लो मेरे पास कोई टावर है जिसकी हाइट एच है, तो उसकी हाइट की मेजरमेंट लेने के लिए हमारे पास एक लैब में एक ऑपरेटस होता है जिसको सेक्सटेंट बोलते हैं। तो हम लोग उस ऑपरेटस का यूज करते हैं। उस ऑपरेटस से उस पर्टिकुलर जो कोई भी बॉडी हो सकती है, सपोज करो टावर है, तो उसको ऑब्जर्व करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे एक टावर है जिसकी हाइट लेट से एच है, तो मैं क्या करूंगा, अर्थ के ऊपर खड़े होके या इसके बेस के लेवल में इस टावर को ऑब्जर्व करूंगा और इसका देखूंगा कि इसका जो टॉप पॉइंट है वो यहाँ पे ग्राउंड पे कितना एंगल ये सबस्टेंड कर रहा है। Let's say कि ये थीटा एंगल यहाँ पे सबस्टेंड कर रहा है, ठीक है। ये जो एंगल की मेजरमेंट है हम उस ऑपरेटर से कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास थीटा आ गया, एच हम जानना चाहते हैं और हम ये देख लेंगे कि हम जैसे फॉर एग्जांपल इस पॉइंट को मैंने ओ बोल दिया, इसको ए बोल दिया और इसको बी बोल दिया, तो हम ये देख लेंगे कि मैं उस टावर के बेस से कितना दूर खड़ा हूं। ओके, तो बेस से ये वाला डिस्टेंस मेजर किया जा सकता है। Let's call this distance to be x, ठीक है। तो अगर आप अब सिंपल ट्रिग्नोमेट्री भी लगाएंगे, क्योंकि जो सेक्सटेंट अपरेटस होता है वो आपको यहाँ से थीटा दे देता है, ठीक है। और ये वाला डिस्टेंस आप सिंपल मेजरमेंट से भी पता कर सकते हो कि मैं उस टावर के जो बेस है उससे कितना दूर खड़ा हुआ हूँ, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली tan theta लगाएंगे। सिंपली tan theta क्या होता है, tan theta is equal to perpendicular upon base. तो परपेंडिकुलर हो गया h divide by base मेरे पास क्या है, OB, जो कि मेरे पास x है, तो इसको मैं x लिख लूंगा। तो यहां से हमारे पास h आ जाएगा x tan theta, ठीक है। तो कोई भी अगर मेरे पास एसेसिबल ऑब्जेक्ट है जिसको जिसके ऑब्जर्वेशन के लिए सिर्फ एक ही पॉइंट काफी है, तो उसकी जो हाइट है हम लोग ट्रायंगुलर मेथड से मेजर कर सकते हैं। सिंपली आपको x की वैल्यू पुट करनी है और थीटा की वैल्यू पुट करनी है। तो ये तो एसेसिबल ऑब्जेक्ट के लिए हो गया। अगर मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट इनएसेसिबल है तो उसके लिए भी सेम तरीके का ही एक मेथड यूज होता है, लेकिन उसको उसमें हमें क्या करना पड़ता है, सेम ऑब्जेक्ट को दो डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे जाके ऑब्जर्व करना पड़ता है। यस और नो। एक क्वेश्चन भी करेंगे इस पे, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है वो, एक दो बार सीबीएसई में या NEET वगैरह में पूछा भी गया है, ठीक है, वो क्वेश्चन करेंगे, लेकिन ये मेथड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस मेथड में क्या करते हैं हम लोग, एक मान लो मेरे पास कोई टावर है या कोई माउंटेन है, उसकी हाइट को मेजर करना चाहते हैं और उसी को दो अलग अलग जगहों से ऑब्जर्व करेंगे और उसका देखेंगे कि वो ग्राउंड पे कितना एंगल सबस्टेंड कर रहा है, और उन दो एंगल्स की वैल्यू से हम लोग उस पर्टिकुलर टावर की हाइट को मेजर कर सकते हैं। तो देखते हैं इस मेथड में हम लोगों को क्या करना है। देखिए नेक्स्ट है मेरे पास triangular method, triangular method for inaccessible, inaccessible object, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, मान लो मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है इसकी हाइट लेट्स से एच है, इसकी हाइट मान लेते हैं लेट्स से एच है। मैं क्या करूंगा, सेम ऑब्जेक्ट को, सेम जो बिल्डिंग होगी या टावर होगा या माउंटेन होगा, उसको अर्थ के ऊपर ही दो अलग अलग लोकेशन से ऑब्जर्व करूंगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल पहले मैंने, अच्छा ऑब्जर्व करने के लिए जो ऑपरेटर्स यूज होगा वो सेम ऑपरेटर्स सेक्सटेंट ही होगा, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, पहले अपना जो इंस्ट्रूमेंट है यहाँ रखूंगा और देखूंगा कि इसने यहाँ कितना एंगल सबस्टेंड किया। तो फॉर एग्जांपल मान लेते हैं यहाँ पे इसने लेट्स से थीटा वन एंगल सबस्टेंड किया, okay, and let's call this point to be O, इसको हम ए बोल देते हैं और इसको लेट्स से सी बोल देते हैं, इसको डी बोल देते हैं, ठीक है। फिर क्या करेंगे, उसी ऑपरेटर्स को उठा के किसी और डी पॉइंट पे ले जाएंगे और वहां से फिर उस पॉइंट को ऑब्जर्व करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे वो कितना एंगल सबस्टेंड कर रहा है। तो मान लेते हैं यहाँ पे उसने थीटा टू एंगल सबस्टेंड किया, ठीक है। तो थीटा वन थीटा टू जैसे ही मेरे पास आ जाते हैं तो मैं इसकी एच को in terms of theta one and theta two लिख सकता हूँ। इसका प्रॉपर डेरिवेशन हम नहीं करेंगे कि कैसे आया वो एच, सिंपली ये बता देता हूँ कि फॉर्मूला क्या है और आपने सिंपली फॉर्मूला याद रखना और फॉर्मूला बेस्ड ही क्वेश्चन आता है यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप एच निकालोगे तो एच आपके पास आ जाएगा। अच्छा, इसमें क्या करना होता है कि आपने सी पॉइंट पे जैसे पहले अपरेटस को रखा, दूसरी बार जब आप अगला थीटा मेजर कर रहे हो तो आपने उस अपरेटस को इस तरफ कितना शिफ्ट किया। मान लीजिए आपने इस तरफ शिफ्ट किया उसको डी डिस्टेंस, अगर आपने उसको डी डिस्टेंस में, इधर को शिफ्ट किया तो वो डी डिस्टेंस आएगा यहाँ पे कैलकुलेशन में, तो फॉर्मूला बन जाएगा D divide by cot theta two minus cot theta one, ठीक है। ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो अभी तक हमने दो मेथड डिस्कस किए हैं लार्ज डिस्टेंसेस की मेजरमेंट के लिए। लार्ज डिस्टेंसेस का मतलब हाइट भी हो सकता है, ठीक है। तो अभी तम, अभी हमने दो मेथड डिस्कस किए जिसमें हम किसी टावर की हाइट, किसी माउंटेन की हाइट या किसी बिल्डिंग की हाइट मेजर कर रहे थे, है ना, ओके। और इन दोनों मेथड में हमने देखा कि ट्रायंगुलर मेथड लग रहे हैं और कौन कौन से उनका फॉर्मूलाज हैं वो भी मैंने डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट मेथड है, ये भी एक मेथड है जिससे हम लोग लार्ज डिस्टेंसेस मेजर करते हैं। This method is known as parallax method. पर उससे पहले समझते हैं कि पैरालेक्स क्या होता है, डेफिनेशन से क्लियर करते हैं। Parallax is the apparent shift. एक एक वर्ड को ध्यान से सुनना। पैरालेक्स का सिंपली मतलब क्या है? पैरालेक्स का मतलब है apparent shift in the position of an object with respect to another when we shift our eyes sideways. For example, मान लो आप किसी ऑब्जेक्ट को दूर से देख रहे हो, ठीक है, और आप उसको क्या करोगे, उस ऑब्जेक्ट को अर्थ के ऊपर अलग-अलग दो लोकेशन से ऑब्जर्व करोगे, ठीक है। आप किसी ऑब्जेक्ट को अर्थ के ऊपर ही दो अलग-अलग लोकेशन से ऑब्जर्व करोगे और देखोगे कि दोनों में थीटा कितना आ रहा है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे लेट्स से ओ नाम का ऑब्जेक्ट है, तो मैं क्या करूंगा, इसको दो अलग-अलग लोकेशन से ऑब्जर्व करूंगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने इसको ए लोकेशन से ऑब्जर्व किया और फिर मैंने इसको बी लोकेशन से ऑब्जर्व किया, तो मैंने देखा कि ये थीटा कितना आया, ठीक है, मैं देखूंगा ये थीटा कितना आया। ओके, मान लेते हैं कि ओ का ए से डिस्टेंस लेट से डी है, तो ये डिस्टेंस भी डी ही रहेगा क्योंकि हम लार्ज डिस्टेंसेस की मेजर कर रहे हैं तो वो डिस्टेंस में कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, और ये वाली जो चीज़ होती है ए को बी से जब हम ऐसे करके ज्वाइन कर देते हैं, this become the base of the, uh, this method. Parallax method का जो बेस होता है वो ये दो ऑब्जर्वेशन पॉइंट के बीच का डिस्टेंस होता है, इसको स्मॉल बी से डिनोट किया जाता है। अंडरस्टैंड? ठीक है, तो पैरालेक्स का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास एक ऑब्जेक्ट है, अगर उसको दो अलग-अलग लोकेशन से ऑब्जर्व करोगे तो उसकी जो पोजीशन होती है उसमें अपेरेंट शिफ्ट आता है और उसी अपेरेंट शिफ्ट की हेल्प से हम लोग उस ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, ठीक है। तो वही चीज हम यहाँ पे लगाएंगे। ओके, इस तरीके से हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस डी मेजर कर सकते हैं अगर वो ऑब्जेक्ट यहाँ रखा है और उसको अर्थ के ऊपर दो अलग-अलग लोकेशन से हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। ओके, अब इस मेथड की हेल्प से हम लोग किस तरीके से किसी दूर पड़े हुए प्लेनेट या जैसे हमारे लिए सैटेलाइट मून है उसका अगर हमें डिस्टेंस मेजर करना है तो वो किस तरीके से हम लोग मेजर कर सकते हैं। अंडरस्टैंड? तो उसके लिए सिंपली क्या करना है, मैंने यहाँ पे डायग्राम बना के रखा है। जैसे फॉर एग्जांपल आपके लिए ये मून है, ठीक है, आप मून को, मून का डिस्टेंस मेजर करना चाहते हो अर्थ से, आप मून का डिस्टेंस अर्थ से मेजर करना चाहते हो और मान लेते हैं कि मून का डिस्टेंस अर्थ से डी है, ठीक है, ओके। और यहाँ पे नीचे ये, ये जो मैंने बना रखा है ये नीचे ग्राउंड है या बेस है हमारे लिए अर्थ है, ठीक है। इसको थोड़ा सा अर्थ शेप का ही बनाते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। हम अर्थ के ऊपर खड़े हैं और अर्थ के ऊपर दो पॉइंट है मेरे पास, ये एक पॉइंट ए है और ये एक पॉइंट बी है। इन दो पॉइंट से मैं मून को ऑब्जर्व कर रहा हूं, ठीक है। और मैंने देखा कि ए पॉइंट पे उसने कुछ एंगल सबस्टेंड किया, लेट्स से फाई वन, और बी पॉइंट से जब देखा तो कुछ एंगल सबस्टेंड किया, लेट्स से फाई टू, ठीक है। अब ए और बी पॉइंट के बीच का ये जो डिस्टेंस होगा इसको क्या बोलेंगे हम लोग, बी। बी यानी कि बेस ऑफ द मेथड, जो भी मेथड हम यूज कर रहे हैं उसको पैरेलैक्स मेथड का बेस बोला जाता है, ठीक है, ओके। और ये डिस्टेंस डी है, फॉर एग्जांपल ये डिस्टेंस भी डी रहेगा, अंडरस्टैंड। ये हमारे पास मून है जिसका हम डिस्टेंस मेजर करना चाहते हैं, ओके। अब आप क्या करोगे, सिंपल एंगल की जो डेफिनेशन होती है, सिंपल एंगल की जो डेफिनेशन होती है वही लगानी है आपको। Angle is simply defined as arc upon radius. अगर वही सिंपल डेफिनेशन आप यहाँ पे लगाओगे तो आपके पास क्या बन रहा है, एंगल यहाँ पे क्या बन रहा है, इस पूरी बड़ी वाली ट्रायंगल में देखो तो एंगल क्या बन रहा है, phi one plus phi two, phi one plus phi two, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ phi one plus phi two is equal to, अच्छा इस केस में आर्क क्या होगी, अगर ये एंगल है तो इसके सामने ये ए बी जो है ये आर्क होगी, ठीक है। तो मेरे पास आ जाएगा A B divide by radius का रोल प्ले करेगा यहाँ पे डी, ठीक है। और मुझे डी चाहिए, अगर मुझे डी चाहिए तो मुझे क्या करना है, डी को इस साइड रखना है और फाइव वन फाइव टू को नीचे ले जाओ, ठीक है। तो आपके पास आ जाएगा ए बी यानी कि जो उसका बेस है, तो मेरे पास आ जाएगा B divide by D. Next कर चलते हैं, तो आपके पास आ जाएगा, आप निकालना चाहते हो डी, ओके, यहां से देख लीजिए, आप डी निकालना चाहते हो B divide by phi one plus phi two, B divide by phi one plus phi two. तो इस तरीके से आप लोग किसी भी प्लेनेट का या किसी भी सैटेलाइट का अर्थ से जो डिस्टेंस है उसको मेजर कर सकते हो। अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस आपके पास आ जाएगा with the help of parallax method. Understand? Hopefully आपको यहाँ तक क्लैरिटी हुई होगी कि हम लोग इनडायरेक्ट मेथड का यूज करते हैं किस चीज़ के लिए, लार्ज डिस्टेंसेस की मेजरमेंट के लिए या किसी लार्ज बिल्डिंग की हाइट मेजर करने के लिए, तब इन मेथड का यूज किया जाता है। अंडरस्टैंड? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ये भी इनडायरेक्ट मेथड में भी आता है कि अगर मान लो मुझे मून का डायामीटर मेजर करना है, मान लो मुझे मून का डायामीटर मेजर करना है, तो इस केस में भी वैसा ही कुछ हम मेथड लगाएंगे कि जिससे हमें ये वाली चीज़ पता चल जाए। मान लो ये मून है, मान लेते हैं ये मैंने मून कंसीडर किया हुआ है, इसके ऊपर ये एक पॉइंट है ए और ये एक पॉइंट है बी, ओके। और मुझे ए और बी के बीच का डिस्टेंस चाहिए और ए और बी यहाँ पे मून का डायामीटर है, ओके। तो मैं क्या करूंगा, अर्थ के ऊपर से, अर्थ के ऊपर से मून के ये जो दो पॉइंट है ना, जैसे ये पॉइंट ए है और ये जो पॉइंट बी है, इसको टेलीस्कोप की हेल्प से यहाँ पे देखूंगा।
ठीक है। फिर क्या करूंगा, टेलीस्कोप की हेल्प से इस पॉइंट को भी देखूंगा, ओके, और मैं देखूंगा कि यहां पे ये कितना एंगल बना रहे हैं। Let's call this angle to be phi, ठीक है, let's call this angle to be phi. मैं क्या कर रहा हूं, मून कंसीडर किया, मून का डायामीटर मैं मेजर करना चाहता हूं, और मैंने क्या किया, मून के ही इस वाले सरफेस पे एक पॉइंट और इधर वाली साइड पे भी एक पॉइंट को टेलीस्कोप की हेल्प से अर्थ से ऑब्जर्व करूंगा और देखूंगा कि वो दोनों पॉइंट अर्थ पे कितना एंगल सबस्टेंड कर रहे हैं। तो मान लेते हैं कि उन्होंने एंगल सबस्टेंड किया लेट्स से फाइव, और ये डिस्टेंस को कंसीडर कर लेते हैं लेट्स से डी, और डायामीटर को, अ, फॉर द मोमेंट बोल देता हूँ लेट्स से ए बी ही रहने देता हूँ, कोई नाम नहीं देते, ए बी रहने देता हूँ, और ए बी मैं मेजर करना चाहता हूँ। तो सिंपल अगर फिर से आप एंगल वाली डेफिनेशन लगाओ, एंगल क्या होता है, phi is equal to simply arc. अच्छा, इस एंगल के लिए ये A B as a arc behave करेगी, ए बी बिहेव करेगी as a arc divide by radius का रोल प्ले करेगा ये डी, ठीक है। डी मुझे चाहिए, आर्क की जगह आ जाएगा ए बी, नहीं सॉरी डी हम जानते हैं क्योंकि डी हम किसी और मेथड से, जैसे पीछे हमने देखा था ना, ये वाले मेथड में हमने यही तो किया है कि मून का या किसी प्लेनेट का डिस्टेंस हम निकाल सकते हैं पैरेलैक्स मेथड की हेल्प से। अब हम इस डी का यूज कर सकते हैं नेक्स्ट वाली प्रॉब्लम में, अगर मुझे मून का डायामीटर चाहिए तो डी हम ऑलरेडी निकाल लेंगे, ठीक है। तो मुझे चाहिए क्या यहां से, तो फाइव कर देता हूं, मुझे एक्चुअली ए बी चाहिए यानी कि डायामीटर चाहिए, तो ए बी आ जाएगा मेरे पास D into phi. Okay, phi भी मैं कैलकुलेट कर सकता हूं कि कितना एंगल उन दो पॉइंट्स ने नीचे सबस्टेंड किया है, और डी जो है वो हम पैरेलैक्स मेथड की हेल्प से पता कर सकते हैं कि मून एक्चुअली मेरे से कितना डिस्टेंस दूर है। तो इस तरीके से हम मून का डायमीटर कैलकुलेट कर सकते हैं। यस और नो? अभी तक हमने हमसे जो सेलेस्टियल बॉडी जो दूर है अर्थ से उनके डिस्टेंसेस कैसे मेजर करते हैं उसके लिए पैरेलैक्स मेथड मैंने आपको बताया, ठीक है। और पैरेलैक्स मेथड से अगर आपके पास डिस्टेंस आ जाता है तो आप उस सेलेस्टियल बॉडी का डायामीटर भी, अप्रॉक्सीमेट डायामीटर भी मेजर कर सकते हो, जैसा मैंने अभी बताया कि हम मून का डायामीटर मेजर कर सकते हैं। ओके, ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए ये क्वेश्चन देखिए, उसी पे बेस्ड है जो अभी हमने मेथड्स पढ़े हैं। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, the shadow of a tower standing on a level plane is found to be 50 meter longer when sun altitude is 30 degree, okay, when it is 60 degree. मतलब वो कह रहा है कि हमारे पास यहां पे एक टावर है, उस टावर की जो शेडो बन रही है ग्राउंड के ऊपर वो 50 मीटर लॉन्गर है, कब? जब सन का एल्टीट्यूड 30 डिग्री है, किसके मुकाबले? जब सन का एल्टीट्यूड 60 डिग्री है, ठीक है। तो आपको एंगल चूज करने हैं, बड़ी सिंपल सी चीज है कि ये वाला एंगल कितना होगा और ये वाला एंगल कितना होगा, this angle to be 60 and this angle to be थर्टी। ओके, और वो कह रहा है कि उसकी शेडो जो है फिफ्टी मीटर लॉन्गर है, मतलब पहले उसकी शेडो मान लो इतनी सी बन रही थी, मान लो इतनी ये शेडो बन रही है, अब उसकी शेडो फिफ्टी मीटर लॉन्गर बन रही है। फिफ्टी मीटर लॉन्गर बनने का मतलब हमें वो ये डिस्टेंस देना चाह रहा है, उसने हमें ये फिफ्टी मीटर दे दिया, यानी जिसको हम लोग डी बोलते हैं। अगर आप पीछे जाके देखो, जब मैंने ये मेथड डिस्कस किया है तो वहां पे मैंने इसको डी बोला है। ये देखिए, जब मैंने ये मेथड डिस्कस किया था तो इसको मैंने डी बोला है ना, तो ये वाला डी हमें दिया हुआ है। ओके, तो डी उसने फिफ्टी मीटर हमें दे दिया। बोल रहा है find the height of the tower, मतलब वो हमसे ये जानना चाह रहा है, ये एच निकालना चाह रहा है कि ये कितना है। ठीक है, अंडरस्टैंड। तो सेम मेथड लगाते हैं, हमारे पास आ जाएगा एच इज इक्वल टू, अभी मेथड हमने लिखा था d divide by, divide by हमारे पास नीचे क्या था, cot, cot theta two minus cot theta one. ध्यान दीजिए, मैंने वहां पे थीटा टू इसको बोला था, थीटा वन इसको बोला था, तो हमारे पास थीटा वन थीटा टू का रोल कौन प्ले कर रहा है, थर्टी। हमारे पास आ जाएगा डी डिवाइड बाय कॉट, हमारे पास आ जाएगा थर्टी माइनस कॉट सिक्सटी। अच्छा, कॉट थर्टी और कॉट सिक्सटी की वैल्यू अगर आप भूल जाते हैं तो टेन थर्टी टेन सिक्सटी की तो याद है, जस्ट उसका रेसिप्रोकल लेना है। तो you know very well कि कॉट थर्टी मतलब टेन थर्टी का रेसिप्रोकल, इसका मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी d divide by tan thirty की वैल्यू होती है वन बाय रूट थ्री, तो कॉट थर्टी की क्या हो जाएगी, simply root three. Okay, minus cot sixty की, कॉट सिक्सटी की वैल्यू क्या होगी, जैसे टेन सिक्सटी की क्या होती है रूट थ्री, तो कॉट सिक्सटी की क्या हो जाएगी, जस्ट उसका रेसिप्रोकल, यानी कि one by root three. Okay, अब कुछ नहीं करना, इसको सिंपली सॉल्व करोगे तो आपके पास एच आ जाएगा। H is equal to D की वैल्यू फिफ्टी मीटर है, डिवाइड बाय इसको करोगे तो आपके पास आ जाएगा three minus one root three, root three ऊपर चला जाएगा तो मेरे पास आ जाएगा, ये नीचे से टू आ गया, टू ने फिफ्टी को काटा तो twenty five root three metre, twenty five root three metre, यानी ये जो हमारे पास टावर दिख रहा है इसकी हाइट कितनी है, twenty five root three metre. Okay, इस मेथड पे क्वेश्चन, इसी तरीके का क्वेश्चन जरूर पूछ सकते हैं आपसे, स्कूल एग्जाम में भी पूछ सकते हैं या फिर NEET वगैरह में भी पूछा जा सकता है। तो आप इस फॉर्मूले को क्लियर कर लीजिए कि यहाँ पे जो एंगल आना है वो छोटा वाला एंगल आना है, थीटा टू मतलब छोटा वाला एंगल, माइनस उसके बाद जो एंगल आएगा that is बड़ा वाला एंगल, जो भी बड़ा वाला एंगल होगा जैसे थीटा वन। अंडरस्टैंड? ठीक है, अगर फॉर्मूला याद रखना चाहते हो। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर का, दैट इज द डायमेंशनल या dimensions of a physical quantity. अभी तक हमने फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में पढ़ा था, उनके एसआई Units के बारे में पढ़ा था कि एसआई Units क्या होते हैं, है ना, या बाकी सिस्टम ऑफ Units की भी हमने बात करी थी, आपको याद होगा पीछे वाली क्लासेस में हमने देखा था। आज हम एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करने वाले हैं जिसको बोलते हैं dimensions of physical quantity. Dimensions of physical quantity. सबसे पहले डेफिनेशन से इसको क्लियर करने का ट्राई करते हैं। अगर मैं इन जनरल डेफिनेशन बोलूं तो डेफिनेशन इसकी ये बनती है, <clears throat> किसी भी फिजिकल के डायमेंशन क्या होते हैं, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशन क्या होते हैं कि फंडामेंटल क्वांटिटीज की कितनी पावर्स को रेज किया जाए, फंडामेंटल क्वांटिटीज की कितनी पावर बनाई जाए या कितनी पावर से उनको रेज किया जाए, सो दैट कि जिस भी क्वांटिटी के डायमेंशन आप निकालना चाहते हैं वो कंप्लीटली आपको मिल जाए। अंडरस्टैंड? किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशंस निकालने का मतलब होता है कि आप फंडामेंटल क्वांटिटीज की कितनी कितनी पावर लगाओ कि आपको वो क्वांटिटी कंप्लीटली मिल जाए। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल सिंपली देखते हैं, लेंथ मेरे पास एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, लेंथ मेरे पास एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, यस और नो, ठीक है, और मुझे चाहिए एरिया, मुझे क्या चाहिए? एरिया। एरिया एक डिराइव्ड क्वांटिटी है, तो एरिया निकालने के लिए आपको मैंने उस दिन भी बताया था कि लेंथ इंटू लेंथ ही होता है मोस्ट ऑफ द केसेस में। नाम चेंज हो जाएंगे, कभी लेंथ इंटू ब्रेड्थ हो जाएगा, है ना, ऐसे नाम चेंज हो सकते हैं, या रेडियस इंटू रेडियस हो जाएगा, लेकिन एरिया हमेशा दो डिस्टेंसेस के मल्टीप्लिकेशन से आएगा, साथ में कुछ कांस्टेंट भी आता है। ठीक है, अब देखिए ये एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, तो फंडामेंटल क्वांटिटी की पावर को मैं कितना रेज कर रहा हूं कि मेरे पास एरिया आ रहा है, तो मैं पावर को टू रेज कर रहा हूं, यस और नो। मैं पावर को जब टू बना रहा हूं लेंथ की, लेंथ एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, तो यही मैं बार बार बोल रहा हूं कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशन निकालने का मतलब होता है कि आप फंडामेंटल क्वांटिटीज की पावर को कितना रेज करो कि आपको वो क्वांटिटी कंप्लीटली मिल जाए। ठीक है, इस केस में लेंथ की पावर को जब मैं टू से रेज कर रहा हूं तो मेरे को एरिया मिल रहा है। ये ये बिल्कुल रफ बता रहा हूं, अभी आगे देखेंगे कि डायमेंशंस लिखते कैसे हैं, लेकिन ये जस्ट समझाने के लिए लिखा है मैंने कि area is length into length और लेंथ का स्क्वायर। ठीक है, जस्ट बताने के लिए कि डायमेंशंस का मतलब क्या होता है, अंडरस्टैंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि डायमेंशन लिखे कैसे जाते हैं। ठीक है, पहले ये देखते हैं कि डायमेंशंस लिखे कैसे जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशन अगर आपको लिखना है, फॉर एग्जांपल आपके पास कोई फिजिकल क्वांटिटी क्यू है और आपको उसका डायमेंशंस लिखने हैं, ठीक है, अब आपको पता है कि अगर ये कोई फिजिकल क्वांटिटी है तो किसी ना किसी फंडामेंटल क्वांटिटी पे या किसी ना किसी डिराइव्ड क्वांटिटी पे तो डिपेंड रही होगी, है ना। ओके, तो आप क्या करोगे, वो फंडामेंटल क्वांटिटी के क्या डायमेंशन है वो इनकी यहां पे लिखोगे। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एरिया ही था तो मैं लिखूंगा लेंथ की पावर वन इंटू लेंथ की पावर वन, तो मेरे पास आ जाएगा लेंथ की पावर टू।
तो मेरे पास आ जाएगा यहाँ से लेंथ की पावर टू। इस तरीके से हम लोग किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशंस लिखते हैं। बट उससे पहले हम लोग ये सीख लेते हैं कि पहले फंडामेंटल्स के कैसे कैसे लिखे जाते हैं, है ना। ये तो मैंने लेंथ का एक आइडिया दिया आपको कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशन लिखने का मतलब होता है कि अगर आप उसमें दो बार लेंथ आ रही तो लेंथ की पावर टू, अगर एक बार मास भी आ रहा होता तो मैं साथ में मास की पावर वन लिख देता, कैपिटल एम यूज कर लेता, ठीक है। तो एक बार ये सीख लेते हैं कि फंडामेंटल जो सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं उनके डायमेंशन कैसे लिखे जाते हैं, क्योंकि अगर हमें उनके डायमेंशन लिखने आ गए तो फिर बाकी तो कोई दिक्कत ही नहीं है। डिराइव्ड क्वांटिटीज के डायमेंशन तो हम इजीली निकाल लेंगे, जैसे उनके एसआई यूनिट निकालते हैं वैसे उनके डायमेंशन भी निकाल लेंगे, है ना। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, सात की सात फंडामेंटल क्वांटिटीज के डायमेंशन लिखते हैं, ठीक है। तो मैं सातों फंडामेंटल क्वांटिटीज के डायमेंशन यहाँ पे लिख रहा हूँ, आप जल्दी से खुद बताएंगे सात फंडामेंटल क्वांटिटीज मेरे पास है कौन सी। फोर, फाइव, सिक्स और सेवन। सातों फंडामेंटल क्वांटिटीज याद करिए और लिखिए अपनी नोटबुक पे। पहली फंडामेंटल क्वांटिटी लेंथ, अगली फंडामेंटल क्वांटिटी मास, अगली टाइम, नेक्स्ट टेम्परेचर, उससे next electric current, electric current, next next luminous intensity, luminous intensity, last वाली जो क्वांटिटी है that is amount of substance, amount of substance, ठीक है। तो ये सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हमने पढ़ी हैं। अब इनके डायमेंशंस कैसे लिखे जाते हैं? जब भी हमें लेंथ के डायमेंशन लिखने हैं तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले एक स्क्वायर ब्रैकेट बनाते हैं ऐसे करके, और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लेंथ है तो लेंथ में कैपिटल एल लेंगे और एल की पावर लिख देंगे वन, ठीक है। अगर हमें मास का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है तो फिर से एक स्क्वायर ब्रैकेट बनाएंगे और मास की पावर लिख देंगे वन। हमेशा किसी भी क्वांटिटी का डायमेंशनल इस तरीके से डायमेंशंस लिखने हो या उसका पूरा डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना हो तो आप क्या करोगे, हमेशा इस तरीके से स्क्वायर ब्रैकेट बनाओगे और स्क्वायर ब्रैकेट में जो भी आ रहा है, जैसे मान लो लेंथ भी आ रही है, मास भी आ रही है, तो लेंथ और मास दोनों को स्क्वायर ब्रैकेट में रख के उनकी पावर जो भी आ रही होगी उस फिजिकल क्वांटिटी के लिए वो पुट कर दोगे। सिमिलरली नेक्स्ट फिर से एक स्क्वायर ब्रैकेट बनाएंगे और टी की पावर वन, ओके। टेम्परेचर के लिए फिर से के की पावर वन, क्योंकि इसके एसआई यूनिट क्या होते हैं, केल्विन, तो इसके लिए कोई अलग से हमने नाम नहीं रखा, ओके, इसके लिए हमने क्या रख लिया, केल्विन ही रख लिया, ठीक है। नेक्स्ट इलेक्ट्रिक करंट, अच्छा इलेक्ट्रिक करंट को एम्पियर में मेजर करते हो तो इसलिए ए की power one. Next luminous intensity, luminous luminous intensity को कैंडेला में मेजर करते हैं तो इसलिए हमने इसका इसका भी डायमेंशनल फॉर्मूले के लिए हमने इसको सी डी लिख लिया, यानी सी डी की पावर वन। और लास्ट है मेरे पास अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, तो आपको पता अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को कैसे मेजर करते हैं। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हमेशा मोल में मेजर किया जाता है, है ना, तो इसके लिए भी हमने लिख लिया स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे मोल और मोल की पावर वन।
अंडरस्टैंड? अगर आपको इन सात फंडामेंटल क्वांटिटीज के डायमेंशंस पता हैं तो जो भी डिराइव्ड क्वांटिटीज होंगी ऑलमोस्ट इनकी फॉर्म में लिखी जाएंगी। अगर इनकी फॉर्म में लिखी जाएंगी तो हम लिख सकते हैं बड़ा इजीली, है ना, किसी भी डिराइव्ड क्वांटिटी के डायमेंशंस लिख सकते हैं। अभी हम आगे प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे जिसमें आपको डायमेंशनल फार्मूला लिखना आ जाएगा। पर लिखने का तरीका क्या है वो मैंने जस्ट आपको यहाँ पे बताया। आपको क्या करना है, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखना है उसको, और सारे कैपिटल लेटर यूज करने हैं, स्मॉल लेटर नहीं यूज करने, ठीक है, अंडरस्टैंड? ओके, एक बार इनको नोट कर लीजिए, सातों की सातों फंडामेंटल क्वांटिटीज के डायमेंशनल के लिए कौन-कौन से हम लेटर यूज कर रहे हैं, ठीक है। मास के लिए कैपिटल एम, लेंथ के लिए एल, कैंडला के लिए सी डी यूज कर रहे हैं, ये सारे नोट कर लीजिए आप। अब एक चीज और आगे डिस्कस कर लेते हैं आगे बढ़ने से पहले, डायमेंशनल इक्वेशन क्या होती है। डायमेंशनल इक्वेशन क्या होती है? फॉर एग्जांपल अभी मैंने लिखा लेंथ, अभी मैंने लिखा लेंथ, और लेंथ का अगर डायमेंशनल फॉर्मूला लिखूं तो क्या लिखूंगा, एल की पावर वन, और इसको स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर दूंगा, ठीक है। इसको भी अगर मैं स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर देता हूं, यानी कोई फिजिकल क्वांटिटी अगर लेफ्ट हैंड साइड पे लिखी जाती है, सामने इक्वल में राइट हैंड साइड पे उसका डायमेंशनल फॉर्मूला लिखा जाता है, इस पर्टिकुलर इक्वेशन को डायमेंशनल इक्वेशन बोल दिया जाता है, और कुछ नहीं है ये। इस पर्टिकुलर इक्वेशन को डायमेंशनल इक्वेशन बोल दिया जाता है, अंडरस्टैंड? ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आगे आने वाले डिस्कशन में जब हम डायमेंशनल एनालिसिस की एप्लीकेशन पढ़ेंगे तो बार-बार मैं ये वर्ड यूज करूंगा कि इसका डायमेंशनल इक्वेशन ये होना चाहिए, इसका डायमेंशनल इक्वेशन होमोजीनियस होना चाहिए, ऐसे कुछ वर्ड यूज करूंगा। तो वो वर्ड जब मैं यूज करूंगा तो आपके माइंड में क्लैरिटी होनी चाहिए कि मैं डायमेंशनल इक्वेशन बोल रहा हूं तो इसका मतलब क्या है, है ना। तो डायमेंशनल इक्वेशन कुछ बड़ी बात नहीं है, बड़ी सिंपल सी चीज है कि इधर वो क्वांटिटी लिख दो, उसको स्क्वायर ब्रैकेट में बंद कर दो, और सामने उस क्वांटिटी का जो भी डायमेंशंस हैं उनको स्क्वायर ब्रैकेट में तो बंद करना ही होता है, वो तो हमारा यूजुअल तरीका है, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर इक्वेशन को ही हम लोग डायमेंशनल इक्वेशन बोल देते हैं, अंडरस्टैंड। और सिर्फ ये वाली जो चीज पड़ी रहती है इसको dimensional formula for the length बोल देंगे, dimensional formula for the length, ठीक है, अंडरस्टैंड। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे लिखना हो टेम्परेचर, मैं लिखूंगा टेम्परेचर, इसको स्क्वायर ब्रैकेट में बंद करूंगा और सामने लिख दूंगा केल्विन की पावर वन, ठीक है। तो ये डायमेंशनल इक्वेशन आ गई for the temperature, dimensional equation for the temperature, understand. Hopefully ये चीज क्लियर हुई होगी कि डायमेंशनल इक्वेशन से मेरा मतलब क्या है। इक्वेशन जैसे मैथमेटिकल इक्वेशन लिखी जाती है कि लेफ्ट हैंड साइड पे कोई चीज होती है, राइट हैंड साइड पे उसका कुछ वैल्यू रहता है, तो वैसे इक्वेशन बोलने का हम लोग इसको ट्राई कर रहे हैं, अंडरस्टैंड, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। अब क्या करते हैं, फंडामेंटल क्वांटिटीज के हमने डायमेंशन लिख लिए, सातों की सातों के डायमेंशन आगे। अब हम लोग कुछ यहाँ पे क्वांटिटीज के डायमेंशन निकालने का ट्राई करेंगे। अंडरस्टैंड? ये सारी की सारी यहाँ पे डिराइव्ड क्वांटिटीज आएंगी, इनमें बहुत सारी ऐसी क्वांटिटीज होंगी जिनसे आप फेमिलियर रहेंगे, ठीक है। अभी हो गए होंगे फेमिलियर, या क्लास नाइन्थ में या क्लास टेंथ में आपने जो बेसिक मैकेनिक्स पढ़ी है या जो भी फिजिक्स पढ़ी है उसमें जो क्वांटिटीज थी वही मैंने फॉर द मोमेंट यहाँ पे लिखी, क्योंकि अभी हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं। ओके, अभी हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो फर्स्ट चैप्टर में जो आपकी प्रीवियस नॉलेज है उसमें जो फिजिकल क्वांटिटीज आई थी सिर्फ मैंने वो रखी है। अगर कोई नई क्वांटिटी डाली है तो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये क्वांटिटी का मतलब क्या है, ठीक है। एक और चीज मैं आपको जरूर बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि डायमेंशनल एनालिसिस एक ऐसा टॉपिक है जो दो साल तक चलता है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो दो साल तक चलता है, क्योंकि ये कभी कंप्लीट ही नहीं होता। कंप्लीट इस सेंस में नहीं होता क्योंकि जब आप इलेवेंथ क्लास में आए हो तो आप फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हो, तो आप फर्स्ट चैप्टर में आगे आने वाले दो साल में कौन-कौन से लॉज डिस्कस होने वाले हैं, कौन-कौन सी नई क्वांटिटीज आने वाली हैं, कौन-कौन से नए प्रिंसिपल आने वाले हैं, उनमें कौन-कौन सी फिजिकल क्वांटिटी नहीं आने वाली जिनके बारे में आपने सुना भी नहीं होगा, जैसे surface tension, coefficient of viscosity, permittivity, permeability, है ना, थर्मल कंडक्टिविटी, ऐसी बड़ी सारी फिजिकल क्वांटिटी नई नई इंट्रोड्यूस होंगी। तो फ-, पहली चैप्टर में तो आपको उनके बारे में नहीं पता, तो जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे आप देखेंगे जब भी कोई नया लॉ डिस्कस किया जा रहा है क्लास में तो टीचर आपसे पूछता है कि ये जो नई क्वांटिटी यहाँ अपीयर हुई है इसका डायमेंशनल फॉर्मूला बताओ, ठीक है। और ये पूछा भी जाता है, ठीक है, ये पूछा भी जाता है, एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। तो इसीलिए मैंने बोला अभी तक तो आपको सारे लॉज पता नहीं है, सारे क्वांटिटीज के बारे में नहीं पता, तो इसलिए मैं बोलता हूँ कि डायमेंशनल एनालिसिस पूरे दो साल चलता है जब तक आप, अ, इलेवन ट्वेल्थ पूरी कंप्लीट नहीं कर लेते, या जब तक आपको पूरी की पूरी क्वांटिटीज के बारे में पता नहीं चल जाता। ओके, लेकिन यहाँ पे फॉर द मोमेंट क्योंकि अभी हम फर्स्ट चैप्टर ही स्टार्ट कर रहे हैं तो सिर्फ वही क्वांटिटीज मैंने यहाँ पे लिखी हैं जिनके बारे में आप फेमिलियर हो, जिनसे आप थोड़ा बहुत फेमिलियर हो कि अच्छा ये क्वांटिटी है क्या, मेरे को मोटा मोटा आइडिया तो है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हम, अभी मैं आपको बोल दूं फर्स्ट क्लास फर्स्ट चैप्टर आप पढ़ रहे हो और मैं बोल दूं कि कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला बताओ, आप कहोगे सर हमें तो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का फॉर्मूला ही नहीं पता, हमें तो पता ही नहीं कि कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है क्या, तो हम उसका डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे बताएं, ठीक है। तो एग्जाम में अगर क्वेश्चन दिया जाता तो थोड़ा बहुत आपको उसके बारे में आइडिया भी दिया जाएगा, नहीं तो जब भी आप कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी पढ़ोगे तब आपसे वो डायमेंशनल फॉर्मूला जरूर पूछा जाएगा, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास आ रहा है जी एरिया। जल्दी से बताइए एरिया का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या आएगा। अभी लिखा भी था, एरिया मतलब लेंथ इनटू लेंथ, एरिया मतलब लेंथ इनटू लेंथ, तो क्या आ जाएगा, एल की पावर टू आ जाएगी, एल की पावर टू आ जाएगी क्योंकि दो बार लेंथ मल्टीप्लाई हो रही है, तो एल की पावर टू आ गई। अच्छा, यूजली क्या होता है कि जब भी डायमेंशनल फॉर्मूला लिखा जाता है ना तो पहली तीन फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखा जाता है। मतलब अगर एरिया के अंदर मास नहीं आ रहा ना तो मास की पावर जीरो लिख दो, अगर एरिया के अंदर टाइम नहीं आ रहा ना तो टाइम की पावर जीरो लिख दो, ठीक है। कोशिश करनी है ये कि हमेशा जब भी डायमेंशनल फार्मूला लिखना है किसी फिजिकल क्वांटिटी का, उसको कोशिश करना है कि तीन या चार फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखने का ट्राई करना है, इससे आसानी रहेगी आगे आने वाले टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट मेरे पास है वॉल्यूम। अब पता है आपको कि वॉल्यूम, जैसे स्फीयर का वॉल्यूम है तो स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi R cube. Radius तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है, यानी डिस्टेंस तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है। ये सिंपली बोल सकता हूँ कि लेंथ तीन बार मल्टीप्लाई हो रही है, तो length into length into length मतलब एल की पावर थ्री। मास नहीं आ रहा, टाइम नहीं आ रहा, टेम्परेचर नहीं आ रहा, कुछ नहीं आ रहा, सबकी पावर जीरो। इसका मतलब इसमें आ गया एम की पावर जीरो, एल की पावर थ्री, टी की पावर जीरो और बाकी सब भी जीरो ही रहेंगे, जैसे कैल्विन रहेगा, एम्पियर, वो सब जीरो ही रहेंगे, ठीक है। यूजली तीन में ही लिखा जाता है। नेक्स्ट आ गई जी मेरे पास डेंसिटी, ठीक है। डेंसिटी भी आपने पढ़ा होगा, केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, और इन जनरल छोटी क्लासेस में आप डेंसिटी को डिफाइन करते हो कि density is simply mass per unit volume. Density is simply mass per unit volume, है ना। ऊपर आ गया फंडामेंटल क्वांटिटी, तो इसके लिए तो डायमेंशनल फॉर्मूला क्या लिख दूंगा, एम की पावर वन डिवाइड बाय, नीचे आ गया वॉल्यूम, वॉल्यूम का ऊपर मैं निकाल चुका हूं कितना, एम की पावर जीरो, एल की पावर थ्री, टी की पावर जीरो। इसको आप ऊपर लेके जा सकते हो, जब ऊपर लेके जाओगे तो जीरो वालों को तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एल की पावर थ्री है तो ऊपर जाके माइनस की हो जाएगी, तो मेरे पास आ जाएगा एम की पावर वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर जीरो, ठीक है। जब आप इसको ऊपर लेके जा रहे हो तो दो अलग अलग स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लिखने हैं, दोनों स्क्वायर ब्रैकेट को अरेंज करके मल्टीप्लाई करके जिनके बेस सेम है उनकी पावर्स ऐड करके एक कलेक्टिवली डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है आपने। तो मैंने यही किया, आप यहाँ पे m की पावर वन थी, नीचे से जीरो था तो खत्म ही है, t की जीरो खत्म है, ठीक है। ये l की पावर ऊपर गई तो माइनस थ्री होगी, तो वो मैंने इस तरीके से कलेक्टिवली लिख दिया। आगे करते हैं और आइडिया आ जाएगा अगर यहाँ तक नहीं समझ आया तो। नेक्स्ट है मेरे पास स्पीड। अच्छा, स्पीड सिंपल डेफिनेशन क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। In general speed is distance upon time. तो ऊपर आ गया मेरे पास डिस्टेंस, डिस्टेंस मतलब लेंथ, ऊपर तो आ गया डिस्टेंस, नीचे आ गया टाइम। तो स्पीड के अंदर दोनों ही फंडामेंटल हैं, ऊपर आ गया डिस्टेंस, नीचे आ गया टाइम। मतलब डिस्टेंस के लिए मैं लिख सकता हूँ एल की पावर वन, नीचे टाइम के लिए क्या लिख सकता हूँ, टी की पावर वन। इसको भी जब मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो टी की पावर माइनस वन हो जाएगा, तो मेरे पास आ जाएगा इसका डायमेंशनल फॉर्मूला एम की पावर जीरो, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस वन, ठीक है। समझ आ रहा होगा, समझ आ रहा होगा कि कैसे कैसे हम आगे बढ़ रहे हैं। पहले कुछ फंडामेंटल के डायमेंशनल फॉर्मूलाज हमने डिफाइन किए, फिर धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं, फिर एरिया, फिर वॉल्यूम, फिर डेंसिटी, फिर स्पीड। अब आते हैं एक्सेलरेशन पे। अब एक्सेलरेशन जो है वो वेलोसिटी अपॉन टाइम या स्पीड अपॉन टाइम करके लिखी जाती है, यस और नो, ठीक है। तो नेक्स्ट एक्सेलरेशन का जल्दी से लिखते हैं। एक्सेलरेशन इज सिंपली स्पीड या वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो स्पीड का डायमेंशनल फॉर्मूला मैं पहले से निकाल चुका हूं, M zero L one T minus one. आगे लिखता हूं मैं इसको, acceleration Acceleration is equal to क्या आया, स्पीड, है ना, स्पीड अपॉन टाइम। और स्पीड का मैं पीछे वाले स्टेप में निकाल चुका हूं, कितना निकाला था मैंने, m की पावर जीरो, l की पावर वन, t की पावर माइनस वन डिवाइड बाय, नीचे फिर से टाइम आ गया तो फिर से t की पावर वन आ जाएगी। इस t की पावर वन को फिर से ऊपर ले जाओ, देखो क्या आ रहा है, नोट करो क्या आ रहा है। मेरे पास आ रहा है m की पावर जीरो, l की पावर वन, अच्छा t की पावर वन ऊपर जाएगी तो माइनस हो जाएगी, एक माइनस पहले से तो t की पावर माइनस टू हो जाएगी, ठीक है। तो ये आ गया एक्सेलरेशन का। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वांटिटी कौन सी है? नेक्स्ट क्वांटिटी है मेरे पास नंबर छह पे मोमेंटम। ये मोमेंटम भी सुना होगा आपने क्लास नाइन्थ में जब आपने मैकेनिक्स स्टार्ट करी थी तो वहां पे एक लीनियर मोमेंटम नाम से एक क्वांटिटी डिस्कस करी थी। लीनियर मोमेंटम सिंपली होता है mass into velocity. Linear momentum is simply defined as the product of mass into velocity. मैं लिख देता हूं मास मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी, ठीक है। और स्पीड का जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वही वेलोसिटी का होगा। देखिए क्वांटिटी स्केलर वेक्टर हो सकती है लेकिन उनके एसआई यूनिट और उसका डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं अलग अलग होगा, ठीक है। तो जो स्पीड का है वही वेलोसिटी का होगा। तो देखिए सबसे पहले क्या आ रहा है, मास। तो मास के लिए तो मैंने लिख दिया m की पावर वन। उसके बाद आ रही है वेलोसिटी यानी स्पीड। तो अभी देखिए स्पीड का क्या लिखा था, ये देखिए स्पीड का मैंने यहाँ पे लिखा था m zero L one T minus one. तो मेरे पास आ गया m zero L one T minus one, ठीक है। कंबाइन करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा, यहां कर देता हूं मैं, मेरे पास आ जाएगा m one L one T minus one, ठीक है। तो ये लीनियर मोमेंटम का डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया, अंडरस्टैंड, ठीक है। नेक्स्ट है मेरे पास force, very important physical quantity force. Force is simply defined as mass into acceleration, mass into acceleration. Force is simply defined as mass into acceleration, ठीक है। अब मास का क्या होगा, m की पावर वन, एक्सेलरेशन का अभी देखो अभी निकाला था हमने, ये रहा एक्सेलरेशन का m zero L one T minus two, m zero L one T minus two, इसको भी लिख दीजिए यहाँ पे m zero L one T minus, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो आपके पास एक्सेलरेशन का आ जाएगा square bracket m one, sorry force का आ जाएगा m one L one T minus two, ठीक है। तो ये फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया। इसको याद रखेंगे, इस पे बेस्ड आगे क्वेश्चन भी करेंगे, इसको नोट करेंगे ध्यान से क्योंकि फोर्स पे बहुत क्वेश्चन आते हैं, अंडरस्टैंड, ठीक है। क्लियर हो रहा है कि कैसे लिखा जाता है किसी डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला। नेक्स्ट है मेरे पास वर्क।
वर्क भी आपने पढ़ा होगा, मुझे अच्छे से याद है, नाइन्थ क्लास में इंट्रोडक्शन हो जाती है वर्क से आपकी, वर्क या एनर्जी से। Work is simply force into displacement या फोर्स इनटू डिस्टेंस, ठीक है, लूजली बोला जाए तो force into distance, force into distance या डिस्प्लेसमेंट होता है वैसे तो, लेकिन हम डायमेंशनल फार्मूला लिख रहे हैं तो हमें वेक्टर स्केलर से कोई फर्क नहीं पड़ता है यहाँ पे, ठीक है। तो फोर्स का डायमेंशनल फार्मूला वो देखो ऊपर लिख दिया मैंने, क्या लिखा है, M one L one T minus two into distance, distance मतलब लेंथ, एल की पावर वन, इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो मेरे पास आ जाएगा एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू। चेक कर लीजिए, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू, ये वर्क का आ गया। नेक्स्ट है मेरे पास एनर्जी। अब देखिए वर्क और एनर्जी दोनों इक्विवेलेंट सी ही टर्म है, ठीक है। आप किसी सिस्टम के ऊपर वर्क डन करते हैं तो वो एनर्जी की फॉर्म में स्टोर हो जाता है, या किसी ऑब्जेक्ट, किसी सिस्टम के ऊपर वर्क करने के लिए आपको एनर्जी की जरूरत चाहिए होती, चाहिए होती है ना, ठीक है। तो वर्क और एनर्जी दोनों इक्विवेलेंट टर्म है, इसलिए दोनों का डायमेंशनल फॉर्मूला भी सेम है। अगर आप निकालना भी चाहते हैं तो एनर्जी की कोई भी फॉर्म ले लीजिए, जैसे फॉर एग्जांपल काइनेटिक एनर्जी ले ली, तो मुझे पता है kinetic energy is half M V square, तो आप क्या कर सकते हैं, एम का डायमेंशनल फॉर्मूला यानी मास का पुट कर दीजिए, स्पीड का स्क्वायर का डायमेंशनल फॉर्मूला पुट कर दीजिए, ठीक है, तो वो कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे सीधा लिख देता हूँ, वर्क और एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला सेम होता है, that is M one L two T minus two, ठीक है। अगला आ गया मेरे पास पावर। अब जरा पावर को ध्यान से समझते हैं, मैं नेक्स्ट पेज पे चल रहा हूं। पावर इज सिंपली, जिसको हम मैकेनिकल पावर बोलते हैं, power is simply rate of doing work. Power is simply defined as rate of doing work, कि कोई पर्सन वर्क को कितना जल्दी या कितना स्लो करता है। तो इसका सिंपल डेफिनेशन होता है work done, work done divide by time taken. ये मैकेनिकल डेफिनेशन जो होती है, work done divide by time taken. अच्छा, मतलब अगर मुझे पावर का डायमेंशनल फॉर्मूला चाहिए तो मुझे वर्क डन का पुट करना पड़ेगा और टाइम का पुट करना पड़ेगा। अभी वर्क डन का लिखा था M one L two T minus two divide by time का टी की पावर वन। इसको अरेंज करेंगे तो आपके पास आ जाएगा एम वन एल की पावर टू टी की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, टी की पावर ऊपर जाएगी तो माइनस थ्री हो जाएगा। तो ये हमारे पास पावर का डायमेंशनल फॉर्मूला आ गया, ठीक है। क्लैरिटी हो रही है कि कैसे कैसे निकालने हम लोगों को। बस आपको उस फिजिकल क्वांटिटी का जो जनरल फिजिकल फॉर्मूला है वो जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि निकलेंगे वहीं से, ठीक है। जब हम एसआई यूनिट भी पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको यही बोला था कि आपको किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का अगर एसआई यूनिट जानने हैं तो उस फिजिकल क्वांटिटी का कोई फिजिकल फॉर्मूला जरूर आपको पता होना चाहिए। जैसे फोर्स का मान लो आपको एसआई यूनिट निकालने हैं तो फोर्स का आपको पता होना चाहिए कि force, mass, acceleration, velocity, speed इन पे कैसे डिपेंड करती है, ठीक है। मैथमेटिकल रिलेशन क्या है वहां से निकाल सकते हैं। अच्छा, पीछे क्वांटिटी रह गई थी हमारी। अच्छा, पावर हो गया। नेक्स्ट है मेरे पास प्रेशर। अच्छा, प्रेशर भी आपने तब डिफाइन किया था क्लास नाइन्थ में, या अभी तक केमिस्ट्री में भी हो सकता है आपने पढ़ लिया हो। Pressure is simply force per unit area. Pressure is simply force per unit area. ये सिंपल इसका मैथमेटिकल फॉर्मूला लिख रहे हैं, प्रेशर को समझेंगे हम लोग डिटेल में कि क्या यही फॉर्मूला या इसके कुछ और भी मायने हैं, ठीक है, वो बाद में समझेंगे। फॉर द मोमेंट हम डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना चाह रहे हैं तो सिर्फ इससे काम चल जाएगा। ओके, फोर्स, फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला अभी पीछे लिखा था हमने, एक बार आप खुद से चेक कर लेंगे, मैं सीधा लिख रहा हूँ M one L one T minus two. Check कर लीजिए क्या सही लिखा है, M one L one T minus two divide by, नीचे आ रहा है एरिया, तो एरिया के लिए तो आपको पता है एल की पावर टू लिखनी पड़ेगी। ओके, अब ये एल की पावर टू ऊपर जाएगी तो मेरे पास प्रेशर का आ जाएगा, प्रेशर का फॉर्मूला आ जाएगा एम वन, ये पावर ऊपर जाएगी तो हो जाएगी एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू, ठीक है। तो ये मेरे पास प्रेशर का डायमेंशनल फॉर्मूला होगा, ठीक है। अभी तक हम टोटल ग्यारह क्वांटिटीज के डायमेंशनल फॉर्मूला लिख चुके हैं और ऐसे ही कुछ और क्वांटिटीज के भी करेंगे ताकि आपको आइडिया लग जाए कि लिखते कैसे हैं, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास वेलोसिटी ग्रेडियंट। एक चीज ध्यान में रखना, जब भी किसी फिजिकल क्वांटिटी के पीछे ग्रेडियंट वर्ड यूज करेगा ना, जब भी किसी फिजिकल क्वांटिटी के पीछे ग्रेडियंट वर्ड यूज करेगा, मतलब वो फिजिकल क्वांटिटी को डिस्टेंस के साथ देखना चाह रहा है कि डिस्टेंस के साथ वो कैसे चेंज हो रही है। जैसे आप आगे जाके पढ़ेंगे velocity gradient, pressure gradient, potential gradient, ये तीन चार वर्ड मैं आपको बता रहा हूं। तो जब मैं बोल रहा हूं वेलोसिटी ग्रेडियंट, इसका मतलब ये है वेलोसिटी में चेंज विद डिस्टेंस, डिस्टेंस के लिए मैंने एक्स यूज किया है, वेलोसिटी में चेंज विद डिस्टेंस। अगर मैं बोल रहा हूं प्रेशर ग्रेडियंट, इसका मतलब change in pressure with distance. अगर मैं बोल रहा हूं पोटेंशियल ग्रेडियंट, इसका मतलब change in potential with distance, यानी डी, पोटेंशियल को भी वी, कैपिटल वी से लिखते हैं, तो D V by D X. अगर मैं बोल रहा हूं प्रेशर ग्रेडियंट, तो इसका मतलब D P by D X, ठीक है। जब भी किसी क्वांटिटी के पीछे ग्रेडियंट लिखा होगा तो मतलब नीचे डिस्टेंस आएगा उस क्वांटिटी, ठीक है। अब हमें इसका डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है वेलोसिटी ग्रेडियंट का। ऊपर तो वेलोसिटी आ गई, तो वेलोसिटी का तो आपको पता है जो स्पीड वाला होता है कितना होता है, M zero L one T minus one. नीचे आ गया मेरे पास डिस्टेंस, तो डिस्टेंस के लिए आपको पता है एल की पावर वन, ठीक है। और इसको सॉल्व करोगे एल से, एल वन से एल वन खत्म हो जाएगा, तो मेरे पास आ जाएगा M zero L zero T minus one, ठीक है, M zero L zero T minus one. Next है मेरे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये फिजिकल क्वांटिटी अभी आपने टेंथ क्लास में पढ़ी थी, इन जनरल कैसे डिफाइन करते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को, आपने वहां पे एक डेफिनेशन भी पढ़ी थी, the speed of light in the vacuum, है ना, divided by the speed of light in the medium is known as the refractive index of the medium, जो कि आप, जिसको आप एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलते हो, है ना। ओके, तो कहने का मतलब ये है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जिसको वहां से, वहां पे एन से लिखते थे, है ना, ये सिंपली क्या होता है सी बाय वी। ऊपर स्पीड होती है लाइट की वैक्यूम में, नीचे स्पीड होती है लाइट की उस मीडियम में जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना चाह रहे हो।
तो अगर ऊपर भी स्पीड है नीचे भी स्पीड है तो स्पीड के डायमेंशन ऊपर आएंगे, स्पीड के डायमेंशन नीचे आएंगे, कट जाएंगे। तो इसलिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक ऐसी क्वांटिटी जिसके कोई डायमेंशन नहीं होते। वो एम की पावर जीरो पे डिपेंड करता है, एल की पावर जीरो पे डिपेंड करता है, टी की पावर जीरो पे डिपेंड करता है, के की पावर जीरो पे डिपेंड करता है, एम्पियर की पावर जीरो पे डिपेंड करता है। यानी सातों की सातों फंडामेंटल क्वांटिटीज में किसी के ऊपर भी डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, तो आप करके भी देख सकते हो, मैं सीधा लिख रहा हूँ एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, टी की पावर जीरो और बाकी जो भी फंडामेंटल बाकी बची हैं चार, उन सब की पावर भी जीरो। ठीक है, आगे देखते हैं कि ऐसी क्वांटिटीज को भी एक नाम दिया जाता है, देखते हैं एंड में। नेक्स्ट है मेरे पास सरफेस टेंशन। सरफेस टेंशन एक क्लास इलेवेंथ की ही क्वांटिटी है। जब हम फ्लूइड डायनामिक्स या फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ेंगे तब हम देखेंगे सरफेस टेंशन एक वहां पे एक क्वांटिटी डिफाइन होगी, फिजिकल क्वांटिटी। मैं यहाँ पे सिंपली बता देता हूँ, सरफेस टेंशन जिसको हम वहाँ पे सिग्मा से डिनोट करेंगे, ये सिग्मा वर्ड है, इसको सिग्मा लेटर है, इसको इससे डिनोट करेंगे। ये सिंपली होती है force per unit length, force per unit length. तो फोर्स का ऊपर डायमेंशनल फार्मूला पुट कर दीजिए, क्या होता है, m की पावर वन, एल की पावर वन, टी की पावर माइनस टू, नीचे लेंथ के लिए लेंथ की पावर वन आ गई। ठीक है, ये एल की पावर वन ऊपर वाली एल की पावर वन को कैंसिल कर देगी, मेरे पास बच जाएगा सिर्फ एम की पावर वन, एल की पावर जीरो, टी की पावर माइनस टू। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? ओके, नेक्स्ट तीन क्वांटिटीज हमारे पास और बची हैं, फिफ्टीन। इलेक्ट्रिक चार्ज, ये भी पढ़ा है आपने, है ना, इलेक्ट्रिक चार्ज भी पढ़ा है। इलेक्ट्रिक चार्ज का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? देखिए, इलेक्ट्रिक चार्ज का डायमेंशनल फॉर्मूला निकालने के लिए आपको इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन में जाना पड़ेगा। इलेक्ट्रिक करंट की इन जनरल डेफिनेशन आपने वहां पे पढ़ी थी कि current is simply defined as charge per unit time, है ना। सिंपल डेफिनेशन लिख रहा हूं, electric current is simply defined as the amount of charge crossing the given area per unit time. ऐसे करके वहां पे एक डेफिनेशन भी आपने लिखी थी। तो मुझे किसकी निकालनी है? इलेक्ट्रिक चार्ज की निकालनी है। करंट यहाँ पे फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है, टाइम भी यहाँ पे फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से पहले Q is equal to I into T लिख लेता हूँ। ठीक है, अब I का डायमेंशनल फॉर्मूला पुट कर देता हूँ और T का पुट कर देता हूँ। तो I का तो आपको पता है, I के लिए तो A की पावर वन लिखते हैं और टाइम के लिए T की पावर वन लिखते हैं। तो मेरे पास आ जाएगा Q के लिए आ जाएगा A की पावर वन, T की पावर वन, या सिंपली Q का डायमेंशनल फॉर्मूला शॉर्ट में AT बोल देते हैं। ठीक है, फ्लो फ्लो में AT भी बोलते हैं इसको। ठीक है, नेक्स्ट सिक्सटीन्थ फिजिकल क्वांटिटी जिसका हम निकालना चाहते हैं, that is electric potential. Next is electric potential, इसका निकालते हैं। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल भी आपने पढ़ा था, मुझे अच्छे से याद है, क्लास टेंथ में, है ना। इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल।
इसको आप कैपिटल वी से लिखते थे वहां पे, यस और नो, याद है ना, कैपिटल वी से लिखते थे। और पोटेंशियल को आपने डिफाइन किया था work done per unit charge, याद करिए पोटेंशियल को बोला था work done per unit charge. तो अगर मुझे वी का डायमेंशनल फॉर्मूला चाहिए तो मुझे वर्क डन का ऊपर लिखना है। वर्क डन का क्या आ जाएगा, M one L two, M one L two T minus two divide by charge का भी निकाला पीछे, चार्ज का क्या आया था, A into T, okay, A into T. इसको ऊपर लेके जाएंगे तो आपके पास पोटेंशियल का सिंपल डायमेंशनल फॉर्मूला आ जाएगा, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन। चेक कर लीजिए, एम की पावर वन, एल की पावर टू, टी की पावर, क्योंकि टी ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, टी की पावर माइनस थ्री और ए की पावर माइनस वन, ओके। तो इस तरीके से हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का डायमेंशनल फॉर्मूला भी निकाल सकते हैं। नेक्स्ट एक क्वांटिटी और बची हमारे पास, दैट इज रेजिस्टेंस। जब आपने ओम्स लॉ पढ़ा था तब आपने रेजिस्टेंस को डिफाइन किया था ना, एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी को आपने बोला था ये रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर है, यस और नो, ठीक है। तो हम इसको निकालते भी ओम्स लॉ की हेल्प से ही है, ओके। नेक्स्ट मैं पहले क्या करता हूँ, ओम्स लॉ ही लिखता हूँ। याद करिए ओम्स लॉ क्या था, V is equal to I R, और आर का डायमेंशनल फॉर्मूला मैं निकालना चाहता हूँ तो आर को रखता हूँ एक साइड, दूसरी साइड आ जाएगा V divide by I. यहाँ पे जो वी होता था that is potential difference, I क्या होता था, करंट होता था। वी का डायमेंशनल फॉर्मूला ये निकाला मैंने, इसको लिख देते हैं तो मेरे पास आ जाएगा M one L two T minus three A की power minus one divide by, divide by नीचे करंट है तो करंट का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल, करंट का डायमेंशनल फॉर्मूला सिंपल ए की पावर वन, ठीक है। ये ए की पावर वन फिर से ऊपर जाएगा तो हमारे पास रेजिस्टेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला जो आ जाएगा वो आ जाएगा एम की पावर वन एल की पावर टू, एम की पावर वन एल की पावर टू टी की पावर माइनस थ्री, ठीक है। और ये भी ए की पावर वन ऊपर जाएगी तो ए की पावर हो जाएगी माइनस टू, ठीक है। तो अभी आपके सामने मैंने ऑलमोस्ट सोलह से सत्रह फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशनल फॉर्मूलाज लिखे, कैसे निकाले मैंने ये भी आपने नोट किया होगा, आपने अपनी नोटबुक पे भी नोट किया होगा। आप सीख चुके होंगे कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का अगर मुझे डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है तो मुझे उसका एक फॉर्मूला जरूर पता होना चाहिए, कोई ना कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला पता होना चाहिए, और उस मैथमेटिकल फॉर्मूला में बाकी जो फिजिकल क्वांटिटीज उनके बारे में थोड़ी बहुत मुझे नॉलेज होनी चाहिए। अंडरस्टैंड? जैसे आपको आ जाएगी काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला बताइए, काइनेटिक एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला बताइए। पहली बात तो ज़्यादा सोचना नहीं है क्योंकि एनर्जी है तो वही होगा जो वर्क वाला होगा। बट अगर आपको फॉर्मूला दे दिया हाफ एम वी स्क्वायर है ना, तो आपको याद करना है कि हाफ एम वी स्क्वायर है, मास है, वेलोसिटी का स्क्वायर है, तो मास का भी पता होना चाहिए और वेलोसिटी का भी पता होना चाहिए, ठीक है, अंडरस्टैंड। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट, ये बड़ा आ, हम बोल सकते हैं प्यारा क्वेश्चन है कॉम्पिटिटिव एग्जाम का। इस तरह का क्वेश्चन जरूर पूछते हैं NEET में, स्कूल एग्जाम में भी पूछ लेते हैं। आपको क्या बोलते हैं कि आपने जो सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ी है ना, उनको भूल जाइए। हम आपको अपनी तरफ से कोई तीन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज दे रहे हैं। हम बोल रहे हैं कि मान लो ये तीन फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज हों तो फिर किसी और फिजिकल क्वांटिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा। क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन से आपको थोड़ी ज्यादा क्लैरिटी आएगी। वो कह रहा है if force, length and time are chosen as the fundamental quantities. वो कह रहा है कि फोर्स, लेंथ और टाइम अगर फंडामेंटल क्वांटिटी की तरह चूज किए जाते हैं तो then what is the dimensional formula for the density. तो तब डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा। इस तरह का क्वेश्चन जरूर पूछते हैं स्कूल एग्जाम में, तो डेफिनेटली आएगा, और मैंने देखा है पीवाईक्यू में, NEET में भी जरूर पूछते हैं। ठीक है, तो सीख लीजिए, इसकी टेक्निक सीख लीजिए, फिर ऐसा ही एक क्वेश्चन मैं आपको एज अ होमवर्क देने वाला हूँ। ठीक है, आप इसकी टेक्निक सीख लीजिए कि ऐसे क्वेश्चन करते कैसे हैं। आपने क्या करना है, किसका डायमेंशनल फॉर्मूला पूछ रहे हैं, डेंसिटी का। तो मैं लिखता हूं density, okay, is equal to, वो कह रहा है कि अगर एफ, एल और टी फंडामेंटल हैं तो इनकी टर्म्स में डेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना चाहता हूं मैं। तो मैं क्या करता हूं, मान लो जो डेंसिटी है वो फोर्स की पावर, यहाँ पे कैपिटल लेटर यूज करेंगे सारे, मान लेते हैं कि वो फोर्स की पावर लेट से एक्स पे डिपेंड कर रही है, ठीक है, लेंथ की पावर वाई पे डिपेंड कर रही है और टाइम की पावर जेड पे डिपेंड कर रही है। ये मैंने अपनी तरफ से मान लिया यहाँ पे, ठीक है, ये मेरी अजम्पशन है। मैंने मान लिया कि डेंसिटी जो है फोर्स की पावर एक्स पे, लेंथ की पावर वाई पे और टाइम की पावर जेड पे डिपेंड कर रही है। जो जो उसने बोली थी मैंने उन पे डिपेंड करवा दिया। अगला काम क्या करना है, इस साइड आपने डेंसिटी का जो वो डायमेंशनल फॉर्मूला जो एक्चुअल फंडामेंटल क्वांटिटी की टर्म्स में आपको पता है, जो आपने सीख रखा है सात फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज को कंसीडर करके, इधर आपने वो पुट कर देना डेंसिटी का। अभी हमने पीछे लिखा भी था, मैं सीधा नोट कर रहा हूं यहाँ पे, अभी हमने लिखा भी था that is mass per unit volume होता तो एम वन एल की पावर माइनस थ्री टी की पावर तो जीरो ही आएगी, इज इक्वल टू, अच्छा इस साइड फोर्स आ गया। अब फोर्स का भी वो डायमेंशनल फॉर्मूला जो आपने ऑलरेडी फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में पढ़ा हुआ है वो नोट पुट कर देना यहाँ पे, मेरे पास आ जाएगा एम वन, फोर्स का क्या होता है M one L one T minus two, अच्छा फोर्स की पावर एक्स है तो इसकी पावर एक्स लिख देता हूँ। नेक्स्ट है मेरे पास एल, एल तो सिंपली एल की पावर वाई आ जाएगी, ये तो ऑलरेडी फंडामेंटल है। सिमिलरली टी, टी भी ऑलरेडी फंडामेंटल है तो इसको तो क्या ही लिखेंगे और एक्सटेंड करके, ठीक है।
अब यहाँ से क्या करना है, राइट हैंड साइड पे जिन जिन के बेस सेम है उनकी पावर्स को इकट्ठा कर दीजिए और एक ही स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर सबको लिख लीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल मास सिर्फ इस ब्रैकेट में है, यहाँ मास नहीं है तो मैं लिख दूंगा सिर्फ मास की पावर, अच्छा ऊपर पावर है एक्स, ठीक है। फिर उसके बाद एल की पावर एक्स, एल की पावर वाई, तो बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएगी, दैट मीन्स कि एल की पावर एक्स प्लस वाई। ये स्टेप पता चला। आपने क्या करना है, तीनों फिजिकल क्वांटिटीज का डायमेंशनल फॉर्मूला वो जो आपने याद कर रखा वो लिख दीजिए, फिर उनकी जो पावर्स हैं उनको अंदर लाके जिनके बेस सेम है अ, उनकी पावर्स को ऐड कर दीजिए। जैसे m अकेला ही था, इसमें m नहीं था, इसमें m नहीं था, तो मैंने सिंपली m की पावर x कर दी। इसमें l की पावर x है, इसमें l की पावर y है, तो मैंने ऐड किया तो l की पावर x प्लस वाई बन गई। लास्ट है मेरे पास t की power minus two x, t की power minus two x and plus z, plus z, ठीक है। और इस तरफ आ रहा है मेरे पास m की पावर वन, l की पावर माइनस थ्री, t की पावर जीरो, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड में जो भी m की करस्पॉन्डिंग पावर्स हैं उनको कंपेयर कर लीजिए। जैसे यहाँ पे m की पावर कितनी है x, उधर कितनी है m की पावर वन, ठीक है। तो जो भी कोफिशिएंट्स हैं उनको कंपेयर कर लेते हैं। मेरे पास आ जाएगा, जब मैं m की पावर कंपेयर कर रहा हूँ तो मेरे पास आ रहा है x की वैल्यू वन आ रही है, ठीक है। सीधा सीधा ही पता चल रहा है कि x की पावर वन है, ठीक है, sorry x is equal to one है क्योंकि m की पावर उधर x है इधर वन है, ठीक है। L के कोफिशिएंट, L की पावर कंपेयर करते हैं तो मेरे पास इधर क्या है, L की पावर x प्लस वाई, तो मेरे पास है L की पावर x प्लस वाई और इस तरफ L की पावर क्या है माइनस थ्री। अगर मैं ये x की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में पुट कर दूं, ये वाली जो x की वैल्यू वन है इसमें पुट कर दूं, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी minus three minus one that is minus four. X की वैल्यू भी आ गई, y की वैल्यू भी आ गई, ठीक है। अब निकालना चाहते हैं हम z, तो z के लिए अब t की पावर्स को कंपेयर करिए। इस तरफ t की पावर कितनी है जीरो और इस तरफ t की पावर कितनी है minus two x plus z. फिर से x की वैल्यू जो निकाली यहां पुट कर दीजिए, तो आप देखेंगे यहां से आपके पास z आ जाएगा टू। तो आपके पास x भी आ गया है ना, आपके पास y भी आ गया और आपके पास z भी आ गया। अब क्या करना है, x, y और z निकालने के बाद वापस यहां पुट कर दीजिए उस x, y और z को, तो आपके पास यहां से आ जाएगा कि जो डेंसिटी हम निकालना चाह रहे थे in terms of F, L and T, वो आ जाएगी हमारे पास F की पावर x है तो x की वैल्यू कितनी आई है वन, ठीक है। उसके बाद y की वैल्यू कितनी आई है माइनस फोर, मतलब L की power minus four and Z की वैल्यू आई है टू, इसका मतलब t की पावर टू, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा।
ठीक है, अंडरस्टैंड? ये बहुत पसंदीदा क्वेश्चन है स्कूल एग्जाम वालों का भी और NEET का भी। तो ऐसे क्वेश्चंस बड़े पूछे जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बोला जाएगा, आपको बोला जाएगा universal gravitational constant, Planck's constant और स्पीड ऑफ लाइट, इन तुन-, इन तीनों को एज अ फंडामेंटल लेके मास का डायमेंशनल फार्मूला, लेंथ का डायमेंशनल फार्मूला या टाइम का डायमेंशनल फार्मूला निकालिए। ये मैं आपको होमवर्क देता हूं। यहाँ पे मैं बता देता हूं कि जी क्या है। This is universal gravitational constant, universal gravitational, gravitational constant, ठीक है। इसका डायमेंशनल फार्मूला मैं अभी बता नहीं रहा, आप क्या करना, अपनी क्लास इलेवंथ की नोटबुक, अ, सॉरी जो अपनी एनसीईआरटी की बुक है उसको खोलना, उसमें आपको इसका डायमेंशनल फार्मूला मिल जाएगा। तो ये एक्चुअली जब हम Newton's law of gravitation discuss करेंगे तब इंट्रोड्यूस होगा। इसको यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो चीज़ है इसको बोलते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक्स कांस्टेंट, ठीक है। और तीसरी जो चीज़ है वो तो आपको पता ही है, speed of light, speed of light, इसका डायमेंशनल फार्मूला तो वही होगा जो सिंपल स्पीड का होता है। तो तीन फिजिकल क्वांटिटीज मैंने यहाँ पे लिखी है, universal gravitational constant, Planck's constant and speed of light. आपका काम ये है, आपने मास का डायमेंशनल फार्मूला, एक मिनट, आपने मास का dimensional formula in terms of G, H and C में निकालना है कि मास किस तरीके से जी, एच और सी पे डिपेंड करता है अगर जी, एच और सी को as a fundamental quantities treat किया जाए। एक काम आपने और करना है, आपने लेंथ का डायमेंशनल फार्मूला निकालना है in terms of G, H, C, अगर जी, एच और सी को एज अ फंडामेंटल ट्रीट किया जाए। एंड एक काम और आपने करना है, टाइम, टाइम का डायमेंशनल फार्मूला निकालना है अगर जी, एच और सी को फंडामेंटल ट्रीट किया जाए, ठीक है। और ये क्वेश्चन अगर आप पीवाईक्यू देखोगे तो किसी ना किसी एग्जाम में जरूर मिलेगा कि treat G, H and C as a fundamental quantity and then find the dimensional formula of mass, length and time, ठीक है। हर क्लासेस में हम जाके देखते हैं कि इन मासेस को भी पर्टिकुलरली कुछ नाम दिए जाए हैं, दिए गए हैं। इसको प्लैंक लेंथ बोलते हैं, इसको प्लैंक टाइम बोलते हैं, है ना। इस तरीके से इनके कुछ नाम रखे गए हैं, ओके, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क होगा। एक होमवर्क में जो आपको और देना है, एक ये भी आप करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपके लिए एज अ होमवर्क है। इसमें भी क्या है, find the dimensions of linear momentum in terms of velocity v, density rho and frequency. इसके लिए ये सिंबल यूज किया जाता है, इसको न्यू बोलते हैं, तो न्यू बोलते हैं। आप फ्रीक्वेंसी के लिए एफ भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, वेलोसिटी, रो और न्यू की टर्म्स में लीनियर मोमेंटम यानी जिसको स्मॉल पी से लिखा जाता है, स्मॉल पी को in terms of velocity, rho and nu निकालेंगे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसका dimensional formula in terms of velocity, rho और न्यू की टर्म्स में निकालना है। ये आपका होमवर्क है, नोट कर लीजिए, ठीक है। ओके, आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आपने क्या आंसर निकाले हैं इसके, और साथ ही साथ ये वाला क्वेश्चन भी जो मैंने आपको दिए हैं, इसमें भी तीन पार्ट बन गए, मास का भी निकालना है, लेंथ का भी निकालना है, टाइम का भी निकालना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पार्ट है ये तीनों, तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। और नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपके लिए ये हो गया, ठीक है। ओके, लास्ट लास्ट स्लाइड है हमारी ये आज के लेक्चर की, ध्यान से सुनना। Different types of variable and constant. अब क्या होता है, अभी हमने देखा एक क्वांटिटी देखी हमने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, फिर और भी बड़ी सारी क्वांटिटीज देखी हमने जैसे स्पीड, वेलोसिटी एंड टाइम। इन क्वांटिटीज को on the basis of dimensional analysis तीन से चार कैटेगरी में बांट दिया गया। सबसे पहले मेरे पास dimensional variables, dimensional variables, dimensional variables वो फिजिकल क्वांटिटीज हैं जिनका खुद का एक डायमेंशनल फॉर्मूला है, बट उनकी कोई कांस्टेंट वैल्यू नहीं है, वो चेंज होती रहती है। जैसे किसी एरिया हो गया, फोर्स हो गई, एक्सेलरेशन होगी, तो ये किसी भी ऑब्जेक्ट की चेंज होती रहेगी, पर इनका एक डायमेंशनल फॉर्मूला भी है, ठीक है। तो उनको बोल दिया जाता है डायमेंशनल वेरिएबल। जैसे एक्सेलरेशन हो गई, वेलोसिटी हो गई, फोर्स हो गई, लीनियर मोमेंटम हो गया, तो यानी those physical quantities which have dimensional formula but their value is not constant, मतलब वो चेंज होती रहती है वो वैल्यू, ठीक है। नंबर टू पे आ गया dimensionless variables. Dimensionless variables ये वो वाले वेरिएबल्स हैं जिनका डायमेंशनल फॉर्मूला है नहीं। डायमेंशनल फॉर्मूला ना होने का मतलब है m की पावर जीरो, l की पावर जीरो, t की पावर जीरो, a की पावर जीरो, k की पावर जीरो, इसका मतलब होता है डायमेंशन लेस होना। और लेकिन है ये वेरिएबल, मतलब है फिजिकल क्वांटिटी, डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं है बट वैल्यू कांस्टेंट नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैंने एक लिखा था, अभी लिखा था ना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया। एक और फिजिकल क्वांटिटी हम पढ़ेंगे जिसको स्ट्रेन बोलते हैं, स्ट्रेन आगे जाके पढ़ेंगे स्ट्रेस और स्ट्रेन। तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिनमें ऊपर भी सेम क्वांटिटी पड़ी हो, नीचे भी सेम क्वांटिटी पड़ी हो, न्यूमिनेटर में भी वही पड़ा हो, डिनोमिनेटर में भी पड़ा हो, न्यूमिनेटर में भी लेंथ पड़ी है, डिनोमिनेटर में भी लेंथ पड़ी है, तो लेंथ बाय लेंथ क्या आ जाएगा, डायमेंशन लेस आ जाएगा। पर जरूरी तो नहीं कि वो क्वांटिटी कांस्टेंट हो, है ना। जैसे मैंने बोला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हर मीडियम का अलग होता है पर उसका डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। तो इसमें मैं लिख देता हूँ कौन कौन सी है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक है। एक है मेरे पास इसमें स्ट्रेन, हम आगे जाके पढ़ेंगे स्ट्रेस स्ट्रेन, और भी बहुत सारी हैं जो हम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट तीसरे नंबर पे है मेरे पास डायमेंशनल कांस्टेंट। डायमेंशनल कांस्टेंट ये वो फिजिकल क्वांटिटीज है जिनका डायमेंशनल फॉर्मूला तो है पर इनकी वैल्यू कांस्टेंट है, बट इनकी वैल्यू कांस्टेंट है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी मैंने लिखा था जी, जिसको बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, ये वेरिएबल नहीं है, इसकी वैल्यू फिक्स है, पूरे यूनिवर्स के लिए फिक्स है, ठीक है, ओके। जो न्यूमेरिकल वैल्यू आती है इसकी कुछ 6.67 into ten raise to power minus eleven units ऐसे करके कुछ आती है, ठीक है, जो भी इसके units होंगे, ओके, ऐसे करके कुछ वैल्यू आती है और वो वैल्यू फिक्स है। आप चाहे सन और अर्थ के लिए कंसीडर करिए, है ना, चाहे अर्थ और मून के लिए कंसीडर करिए, ये जी सब जगह सेम ही काम आएगा, अंडरस्टैंड। तो ये एक ऐसा फिजिकल क्वांटिटी है जो है कांस्टेंट बट इसका डायमेंशनल फार्मूला तो है। अभी मैंने पीछे बताया भी था आपको कि आप देख सकते हैं अपनी एनसीईआरटी की नोटबुक में जाना, वहाँ पे लिस्ट दी हुई है, वहाँ पे जी का डायमेंशनल फार्मूला जरूर चेक करना, ठीक है, अंडरस्टैंड। निकालते कैसे हैं वो हम धीरे धीरे सीखेंगे जब हम न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन पढ़ेंगे, वहां से निकलता है एक्चुअली ये, ओके, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास प्लैंक्स कांस्टेंट है। तो प्लैंक्स कांस्टेंट भी एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो कि जिसका वैल्यू कांस्टेंट है बट इसका डायमेंशनल फार्मूला है, ठीक है, वो भी आप देखेंगे अपनी एनसीईआरटी की नोटबुक में कि क्या है, ठीक है, अंडरस्टैंड। वो पूरा टेबल आपको अपना नोट करना है और उसमें जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फिजिकल क्वांटिटी है सबके डायमेंशनल फार्मूला जरूर देखने हैं आपको। नंबर चार पे हमारे पास आ जाता है डायमेंशन लेस कांस्टेंट। नंबर चार पे हमारे पास आ जाता है डायमेंशन लेस कांस्टेंट, मतलब ये कांस्टेंट भी है और इनका डायमेंशनल फार्मूला भी नहीं है, ये कांस्टेंट भी है, डायमेंशनल फार्मूला भी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल एंगल है, एंगल नहीं बोलना चाहिए एक्चुअली, मुझे बोलना चाहिए जैसे पाई है, तो पाई की वैल्यू कांस्टेंट है, ठीक है, पाई की वैल्यू कांस्टेंट है और ना ही इसका कोई डायमेंशनल फार्मूला है, ठीक है। एक्सपोनेंशियल वाला जो ई है जो आप यूज करते हो इसकी वैल्यू कुछ 2.718 के अराउंड होती है, वो भी उसका भी एक कांस्टेंट वैल्यू है पर उसका कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं है। तो डायमेंशनल एनालिसिस के बेसिस पे हम लोग जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी है उनको फर्दर चार कैटेगरी में बांट लेते हैं कि एक तो वो हो गए जो डायमेंशनल वेरिएबल्स हैं, मतलब डायमेंशनल फार्मूला भी है और उनकी वैल्यू भी कांस्टेंट नहीं है। नंबर दो पे आ गया हमारे पास डायमेंशन लेस वेरिएबल्स, ये वो वाली फिजिकल क्वांटिटीज हैं जिनकी वैल्यू वेरी कर सकती है पर इनका कोई डायमेंशनल फार्मूला नहीं है, जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया और स्ट्रेन हो गया। नेक्स्ट है मेरे पास डायमेंशन डायमेंशनल कांस्टेंट, इनका डायमेंशनल फार्मूला तो एग्जिस्ट करेगा बट इनकी वैल्यू कांस्टेंट है, जैसा मैंने अभी ये लिखा है, ठीक है, अंडरस्टैंड। इसकी वैल्यू भी कुछ 6.63 into ten raise to power minus thirty four units के अराउंड होती है, एज आई रिमेंबर, ठीक है, इतनी वैल्यू होती है, ओके। और नंबर चार पे आ गया मेरे पास dimension less constant. Dimension less constant मतलब ना तो इनके कोई units हैं, ओके, और इनकी वैल्यू भी कांस्टेंट है, फिक्स है वैल्यू, वो चेंज नहीं होगी, अंडरस्टैंड। तो होपफुली आज की क्लास आपको समझ आई होगी। कल वाली दो क्लासेस हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कल एक तो हम ये सीखेंगे कि डायमेंशनल एनालिसिस।
कि क्या क्या एप्लीकेशन है। और एप्लीकेशन, तीन एप्लीकेशन हम लोग पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। कल वाली क्लास आप जरूर देखना, ठीक है। और उस पर बहुत सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। और लास्ट क्लास फिर हमारी एरर एनालिसिस की रह जाएगी, जिससे हमारा ये चैप्टर ऑलमोस्ट फिनिश हो जाएगा, फिर हम आगे नेक्स्ट चैप्टर पे बढ़ेंगे, ठीक है। तो क्लास आपको समझ आई होगी। Okay, thank you so much.